हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। मेरा नाम मान सिंह राठौर है। दोस्तों अभी हम शेयर मार्केट को आपको बिल्कुल फ्री में और बिल्कुल शुरू से सिखा रहे हैं। तो इससे पहले मैंने तीन वीडियो अपलोड कर दिए हैं। तो इन वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शेयर मार्केट क्या है, शेयर मार्केट में पैसा किस तरीके से बनता है। दूसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शेयर मार्केट में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो किसी भी स्टॉक को किस तरीके से सिलेक्ट करेंगे। तीसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था कि लाइव आप मार्केट से किसी भी स्टॉक को किस तरीके से खरीद सकते हैं और किस तरीके से बेच सकते हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम trading के बारे में जानने वाले हैं। तो अगर देखा जाए, अगर आप जॉब करते हैं या फिर आपका कोई बिजनेस है और आप पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं तो आपके लिए इन्वेस्टिंग सही है। फिर आपको शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि अगर आप trading करेंगे तो trading कहीं ना कहीं फुल टाइम वर्क हो जाता है। ठीक है, तो पार्ट टाइम इन्वेस्टमेंट है और फुल टाइम लोगों के लिए trading है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम trading के बारे में बेसिक चीज़ें जानेंगे। फिर इसके बाद हम trading, दोस्तों trading अगर देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। ठीक है, तो trading को सीखने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा और trading में दोस्तों लॉस भी ज़्यादा होता है। शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने में इतना ज़्यादा लॉस नहीं होता है, लेकिन trading में बहुत ज़्यादा लॉस होता है। तो अभी हम trading के प्रकार भी जानेंगे कि trading कितने प्रकार की होती है। साथ ही हम सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर trading होता क्या है। What is trading? तो शेयर मार्केट से कम समय में पैसा कमाने के लिए अगर आपके पास समय ज़्यादा है तो आप शेयर मार्केट में पैसा लगा दीजिए, आपका शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट हो गया, अब वो कुछ सालों में ग्रो करेगा। लेकिन कम समय में पैसा कमाने के उद्देश्य से फाइनेंशियल एसेट को, ठीक है, फाइनेंशियल एसेट काफ़ी सारी तरीके की होती है। जैसे कि आप किसी कंपनी के शेयर खरीद सकते हैं, आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप करेंसी में कर सकते हैं, या फिर आप और भी विभिन्न प्रकार की धातुएं होती हैं जिन धातुओं को किसान, ठीक है, या फिर जो खनिज धातुएं होती हैं या फिर जो प्रोडक्ट किसान उत्पादित करता है, आप उनमें भी ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, तो फाइनेंशियल एसेट को खरीदना और बेचना मतलब कि बाई सेल करना trading कहलाता है। शेयर मार्केट में trading को इन्वेस्टमेंट से अधिक रिस्की माना जाता है। और एक सेबी का रिपोर्ट भी आया था, तो उस रिपोर्ट में दो हज़ार तेईस में ही आया था, ठीक है, I think जनवरी या फिर मार्च में ऐसा कुछ आया था। ठीक है, तो उसने अपनी रिपोर्ट में खुद बताया था कि दस में से नौ ट्रेडर को लॉस होता है। अगर हम सौ में से देखें तो दस परसेंट लोगों को प्रॉफिट होता है और बाकी के जो नब्बे परसेंट ट्रेडर है ना उनको लॉस होता है। वो लोग शेयर मार्केट में पैसा गंवाते हैं। trading करने के लिए टेक्निकल एनालिसिस और टेक्निकल एनालिसिस के बेस पर ही आपको पता चलता है राइट टाइम पर एंट्री और राइट टाइम पर एग्जिट आपको कब होना है।
इसके साथ ही अगर आप शेयर मार्केट से सच में पैसा कमाना चाहते हैं तो सबसे ज़रूरी है दोस्तों डिसिप्लिन और पेशेंस। पेशेंस दोस्तों यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो पेशेंस वो चीज़ है, अगर आपको मार्केट में लॉस हो रहा होगा तो आपका लॉस प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सकता है, और अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है और आप शेयर मार्केट में कूद गए तो आपको प्रॉफिट हो रहा होगा ना, वो भी आपका लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसा मेरे मैंने तो काफ़ी बार अनुभव किया है, ठीक है। तो अगर एक गुण आपके अंदर आ जाते हैं, अगर नहीं है तो आप लॉस करेंगे, लेकिन अगर आप सीखते हैं और एक गुण आपके अंदर आ जाते हैं, ठीक है, तो आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर के रूप में अपना करियर बना सकते हैं। अब दोस्तों हम जानते हैं कि trading कितने प्रकार की होती है। तो trading को अलग अलग फॉर्मेट में डिवाइड किया गया है। जैसे कि क्रिकेट मैच तो दोस्तों एक होता है, लेकिन टी ट्वेंटी अलग होता है, वनडे अलग होता है, टेस्ट मैच अलग होता है, ठीक है। इस तरीके से और भी काफ़ी सारे उसमें फॉर्मेट हैं। एक मेडन मेडन नहीं आ, सुपर ओवर भी फेंका जाता है, ठीक है। तो सुपर ओवर की तरह भी दोस्तों इसमें trading में हमें कुछ चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं इंट्राडे trading के बारे में। तो इंट्राडे trading, इसे हम डे trading भी कहते हैं, ठीक है। तो इंट्राडे और इसे हम डे trading भी कहते हैं, दूसरा नाम इसका डे trading भी है। तो इसकी वैलिडिटी एक दिन की होती है। तो अगर आपने कोई स्टॉक खरीदा हुआ है इंट्राडे trading के अंदर, ठीक है, तो वो आपको उसी दिन सेल करना पड़ेगा। अगर आप सेल नहीं करेंगे तो मार्केट सुबह ओपन होता है, शाम को क्लोज होता है। अगर क्लोज होने के समय तक आपने उसको सेल नहीं किया तो जब मार्केट क्लोज होगा, जिस भी एप्लीकेशन के थ्रू या फिर जिस ब्रोकर के थ्रू आपने वो शेयर ख़रीदा होगा, वो ब्रोकर उसको ऑटोमेटिक सेल कर देगा, मतलब कि मार्केट से आपकी पोजीशन काट देगा, ठीक है, जब मार्केट क्लोज हो रहा होगा उस टाइम पर। और जो पैसा है वो आपके वॉलेट में दिख जाएगा, मतलब कि जहाँ से भी कटा है वो पैसा आपको वहाँ पर दिख जाएगा। और उस टाइम पर जब मार्केट क्लोज हुआ है, चाहे तो शेयर का प्राइस ज़्यादा हो या फिर कम हो, ठीक है, चाहे उसमें आपको लॉस हो रहा हो या फिर प्रॉफिट हो रहा हो, वो तो आपकी पोजीशन काट देगा और जो भी हो रहा होगा वो आपको दे देगा। और इंट्राडे trading में अधिक मार्जिन की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि अगर मान लीजिए आप शेयर मार्केट में trading कर रहे हैं तो आपको मान लो कि एक एक हज़ार रुपये से आप trading कर रहे हैं, ठीक है, तो एक हज़ार पर आप कितना रिटर्न ले जाओगे? हो सकता है पचास रुपये, सौ रुपये, हद से ज़्यादा दो सौ रुपये, ठीक है। तो इसीलिए इसमें क्या है, ज़्यादा फंड की ज़रूरत रहती है, तब आप इसमें ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। और फुल टाइम इसमें वर्क करना रहता है, क्योंकि इसमें स्क्रीन के सामने आपको बैठना ही पड़ता है। जब आपको अपॉर्चुनिटी दिखती है उस टाइम पर आप इसमें अपना ट्रेड प्लान करेंगे। अब जो दूसरे प्रकार की trading है तो इसको हम बोलते हैं scalping trading. और अभी अगर देखा जाए ना तो ज़्यादातर लोग इसी में इंटरेस्टेड हैं। इसमें क्यों है? क्योंकि इस, इसको करने के कुछ बेनिफिट हैं, जैसे कि इसका दूसरा नाम माइक्रो trading भी है।
और इसका टाइम पीरियड बहुत कम होता है, इसीलिए इसमें लोग इंटरेस्ट लेते हैं। यह कुछ सेकंड से लेकर मिनट के अंदर ख़त्म हो जाती है, ठीक है, सेकंड से लेकर मिनट के अंदर की जाती है। इसमें स्मॉल प्राइस मूवमेंट का फ़ायदा उठाया जाता है। जैसे कि टेक्निकल एनालिसिस के बेस पर हमें पता चलता है कि अभी आने वाला कैंडल है, ठीक है, तो वो इस टाइप का बनेगा और हम उसी पे दाव लगा देते हैं, और अगर वो जिस तरीके से सोचा है उसी तरीके से बनता है तो हमें प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है। तो अभी अगर आप यूट्यूब पर सीखते हैं तो काफ़ी सारे लोग हैं, जब मार्केट ऊपर रहता है तो वो लाइव आते हैं, ठीक है, तो वो भी कहीं ना कहीं scalping trading करना ही सिखाते हैं, ठीक है। तो scalping trading करने का यहाँ पर बेनिफिट है और इसमें लार्ज नंबर में trading की जाती है, मतलब कि क्योंकि यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा ही इधर उधर होना है, आपको स्कैल्प करना है, ठीक है। तो अगर आपको ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट चाहिए तो ये यहाँ पर आपको क्वांटिटी भी बढ़ानी पड़ेगी, तो इसीलिए और प्रॉफिट स्मॉल होता है, ठीक है। इसके बाद तीसरा टाइप है वो दोस्तों swing trading. जैसे कि मैंने आपको इंट्राडे बताया, इंट्राडे की वैलिडिटी एक दिन की थी। scalping बताया, इसकी वैलिडिटी कुछ मिनट से मिनट तक है। अब इसके बाद एक स्केल सॉरी swing trading है। इसे इंट्राडे और पोजिशनल trading के बीच में रखा जाता है। पोजिशनल trading क्या है अभी हम इसको आगे जानेंगे, लेकिन इंट्राडे के बाद आती है। तो इंट्राडे एक दिन की थी, इसमें क्या है, इसमें हम कुछ दिनों, ठीक है, कुछ दिनों मतलब कि तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन या हफ्तों तक, एक हफ्ते या फिर दो हफ्ते तक इसे होल्ड रख सकते हैं, फिर प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। इसके द्वारा वीकली ट्रेंड का बेनिफिट लिया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि हर वीक कोई ना कोई ट्रेंड तो रहता ही है, ठीक है। कभी कभी मार्केट साइडवेज भी चलता है, लेकिन ज़्यादातर वीक ऐसे होते हैं जिनमें मार्केट में कोई ट्रेंड रहता है, या तो डाउन ट्रेंड रहे या फिर अप ट्रेंड रहे। जैसे कि अभी पिछले दो वीक निकल के गए तो उनमें क्या था, मार्केट अप ट्रेंड में भगा था, लेकिन अब मार्केट क्या है, हाई पर पहुंच गया है। तो मार्केट अभी ये समझ लो कि मेंटेन करने के लिए, ठीक है, या फिर लेवल बनाने के लिए वो अभी डाउन ट्रेंड में चल रहा है, ठीक है, तो लेवल में आ रहा है। तो अभी ये जो स्कैल्पर होंगे, सॉरी ये जो swing trading करते होंगे वो इसका बेनिफिट उठा लेंगे, और जब अप ट्रेंड में था तो उस टाइम पर भी इन्होंने बेनिफिट उठाया होगा। तो यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है। और इसके बाद मार्केट में न्यूज भी, अब मार्केट मान लो कि बढ़ गया, ठीक है, अभी इंडेक्सेस हैं जैसे कि निफ्टी, बैंक निफ्टी काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर गए थे, ठीक है। तो यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस, न्यूज आदि को देखकर ट्रेड प्लान आप कर सकते हैं। अब इसके बाद है डिलीवरी trading. तो डिलीवरी trading इसको दोस्तों हम इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर भी बाई सेल करना है, इसीलिए इसको trading के अंदर रखा गया है। वैसे इसमें मैं आपको बता दूं कि डिलीवरी के अंदर आप कोई भी स्टॉक खरीद सकते हैं और उसको कभी भी बेच सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा है, इसमें अगर आप कोई भी शेयर बाई करते हैं तो उसके लिए कोई टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है। जब आपकी मर्जी तब आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करो और कितने भी सालों तक होल्ड करो, आप उसको बेचो ही मत। आप संतान को गिफ्ट कर सकते हैं, वो उसको बाद में बेचते रहेंगे।
या फिर आपने जिस दिन ख़रीदा है आप उसको उसी दिन सेल कर सकते हैं। इसमें ऑर्डर करने के लिए कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस को देखना बहुत ज़रूरी रहता है। इसके बाद टेक्निकल एनालिसिस भी देखना रहता है, ठीक है, कंपनी की न्यूज़ वगैरह क्या है। और सबसे जो ज़रूरी रहता है वो दोस्तों एनुअल रिपोर्ट। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आप देखकर डिसीजन अपना ले सकते हैं। अब हम trading का एक और नया प्रकार जान रहे हैं या फिर एक और नया टाइप, इसका नाम है पोजिशनल trading. तो पोजिशनल trading के अंदर क्या है, तो इसमें कोई भी अगर आप शेयर खरीद रहे हैं तो इसे कुछ महीनों तक या फिर साल तक होल्ड कर सकती है, ज़्यादा सालों तक नहीं, ठीक है, कुछ साल तक, एक साल या फिर चौदह महीने पंद्रह महीने, ठीक है, तो इतने समय के लिए आप होल्ड करके रख सकते हैं। और जब प्रॉफिट आपको लगे या फिर जो भी आपका टाइम पीरियड था, टाइम पूरा हो रहा है, आप इसको सेल कर सकते हैं। और इसके लिए fundamental analysis, technical analysis, news आदि को देखकर आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। इसके बाद छठवां जो टाइप है उसको बोलते हैं मोमेंटम trading. तो मोमेंटम trading के अंदर इसमें स्टॉक इसमें ट्रेडर स्टॉक की गति का फ़ायदा उठाते हैं। जो शेयर गिर रहे हैं या फिर जो शेयर बढ़ रहे हैं, ट्रेडर उनको सिलेक्ट करते हैं और उन्हीं पर अपना पैसा लगाते हैं। और जब इनको प्रॉफिट होता है तो वो इस ट्रेंड का फ़ायदा उठाकर प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। इसके बाद है फंडामेंटल ट्रेडर trading. तो इसमें ट्रेडर उन शेयरों में पैसा लगाते हैं जिन शेयरों के फंडामेंटल अभी के टाइम पर स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो इसमें कंपनी के इवेंट, जैसे कि कंपनी का हाल ही में कोई इवेंट होने वाला है तो इसमें और भी लोग इवेंट को देखकर इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो ऐसी अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाते हैं। या फिर कोई न्यूज़ आई है उस न्यूज़ का लोग फ़ायदा उठा लेते हैं, ठीक है। तो इस इसको बोलते हैं हम फंडामेंटल trading. इसके बाद नंबर आठ पर है टेक्निकल trading. यह फंडामेंटल trading के विपरीत है। इसमें ट्रेडर उन शेयरों पर पैसा लगाते हैं जो टेक्निकल एनालिसिस के बेस पर स्ट्रांग है, जिनके टेक्निकल अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे हैं, लोग उन पर पैसा लगाते हैं। जिसमें चार्ट पैटर्न और इंडिकेटर, ट्रेंड आदि को देखकर लोग ट्रेड करते हैं। इसमें फंडामेंटल की तुलना में रिस्क अधिक रहता है क्योंकि ये टेक्निकल एनालिसिस है, तो टेक्निकल एनालिसिस कहीं ना कहीं उतना फंडामेंटल की तरह काम नहीं करता, ठीक है। फंडामेंटल के द्वारा कंपनी के बारे में हमें एक स्ट्रांग चीज़ें पता चलती हैं, लेकिन टेक्निकल एनालिसिस का कुछ पता नहीं रहता है, ठीक है। ये ये समझ लो कि हमें अच्छे दिख रहे हैं और हो सकता है कि वहीं से गिरना शुरू हो जाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो दोस्तों ये आठ प्रकार हैं। इसके अलावा भी trading में बहुत कुछ है। अभी मैं आपको इसी में बताना चाहता था फ्यूचर एंड ऑप्शन के बारे में, लेकिन उस पर काफ़ी ज़्यादा डिस्कस करना था तो वो वीडियो लंबा हो जाता, तो इसीलिए मैंने फ़िलहाल आपको यही बताना उचित समझा। तो अगर आप और भी सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।